घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको साइनस की समस्या से छुटकारा दिला देने वाला एक बहुत ही शानदार और आयुर्वेदिक नुस्खा बताएंगे। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में साइनस एक बड़ी समस्या बन जाती है। साइनस साइनस की वजह से नाक बंद, चेहरे पर दर्द, जुकाम आदि की समस्या लगातार बनी रहती है। साइनस के मरीजों को ठंडे मौसम में बहुत ज़्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, साइनस की समस्या होने पर आपकी नाक बंद हो जाती है, जिसके कारण कई बार आपको पर्याप्त सांस लेने में बड़ी दिक्कत होती है। इसके कारण आपको झुंझलाहट होती है और आप किसी काम में ध्यान नहीं लगा पाते हैं। और इसके अलावा इस बीमारी के कारण व्यक्ति की आंखों और सिर में दर्द की समस्या लगातार बनी रहती है। गालों और आईब्रोज में दर्द की समस्या हो जाती है। सबसे मुश्किल बात यह है कि ये एक बार हो जाए तो कई हफ्ते तक लगातार बनी रहती है और जीना दुश्वार हो जाता है। दोस्तों, साइनस की समस्या में खाने पीने का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए और इसमें हल्की फुल्की डाइट लेनी चाहिए, जैसे खिचड़ी, दलिया और इसके अलावा उबली हुई सब्जियां, कच्ची सब्जियां या कम तेल में फ्राई की गई सब्जियां, कच्चे फल आदि खा सकते हैं। ये सारी चीज़ें आसानी से पच जाती हैं। इसमें ज़्यादा हमारे पेट को, यानी पाचन तंत्र को ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है इनको पचाने के लिए। इसके अलावा कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं दोस्तों जिनको साइनस की प्रॉब्लम वाले इंसान को नहीं खानी चाहिए, जैसे केला, बैंगन, लाल या पीली शिमला मिर्च, टमाटर। इसके अलावा बहुत सारे मिर्च मसाले भी हैं जो स्पाइसी फूड, कोल्ड ड्रिंक, तासीर, ठंडी तासीर वाली चीज़ें, आइसक्रीम आदि का सेवन भी साइनस की समस्या बढ़ा देता है। इसलिए अगर आप साइनस की बीमारी से परेशान हैं तो दोस्तों अपनी डाइट का विशेष ख्याल आपको रखना चाहिए। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा आयुर्वेदिक नुस्खा बताएंगे जिसके इस्तेमाल से साइनस की समस्या बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाएगी और आप पहले से बेहतर महसूस करेंगे। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए चार लीटर पानी और इसके साथ आपको चाहिए छः या सात पत्ते तुलसी के। तुलसी का पौधा सभी के घरों में होता है, आसानी से मिल जाता है। छः सात पत्ते आप तुलसी के उस पानी में डालिए और छः सात पत्ते आपको पुदीने के लेने हैं, उसी में डाल दीजिए पानी में। और इसके अलावा दो पीस आपको लौंग लेनी है। लौंग कंप्लीट होनी चाहिए। लौंग के सामने वाला जो भाग है, ये फूल जिसको फूल बोलते हैं, ये भी इसके साथ होना चाहिए। ये कंप्लीट लौंग है, आप दो पीस ले लीजिए। और इसके अलावा एक इंच लंबा अदरक का टुकड़ा ले लीजिए और इसको छील कर साफ करके कूट कर उस पानी में आप डाल दीजिए और इन सारी चीज़ों के साथ पानी को अब आप उबालिए और जब ये पानी अच्छे से उबल जाए और तब इसको आप स्टोव से उतार कर रख लें। पानी को ठंडा होने दें और इसको छान कर आप एक दूसरे बर्तन में भरकर इसको रख लें। दोस्तों, ये नुस्खा आपका बनकर तैयार है। अब पूरे दिन में आपको थोड़ा थोड़ा करके ये पानी पीना है। सुबह से लेकर शाम तक आप इस पानी को पियेंगे। और इसके अलावा एक बड़ा टुकड़ा आप अदरक का ले लीजिए और उसको छील कर साफ करके इसको पीस लें या इसको कूट लें। इसमें से आपको रस निकालना है एक चम्मच। एक चम्मच रस निकाल कर और इसमें एक चम्मच आप शुद्ध शहद मिलाकर दिन में तीन चार बार इसको खाएंगे। यानी ये जो एक चम्मच और एक शहद, एक चम्मच शहद है, ये एक टाइम की खुराक है। और इसी तरह से आपको दिन में कम से कम तीन बार इसको इस्तेमाल करना है। तीन बार ये नुस्खा इसी तरह से बनाकर लेना है। दोस्तों, आप देखेंगे कि सिर्फ तीन दिन के अंदर आपकी जो साइनस की समस्या है पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, ये नुस्खा इतना कारगर है कि इसका कोई साइड इफेक्ट तो है नहीं, सारी चीज़ें इसमें नेचुरल हैं, आयुर्वेदिक हैं और ये बहुत ही शानदार नुस्खा है, आजमाया हुआ है। इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और साइनस की समस्या से आपको देखते ही देखते पूरी तरह से छुटकारा मिल जाएगा। इस नुस्खे के साथ साथ आप खाने पीने का अपना ज़रूर ध्यान रखें। जो चीज़ें हमने ना खाने के लिए मना किया है वो चीज़ें आप ना खाएं और ज़्यादा से ज़्यादा गर्म पानी का इस्तेमाल करें। हल्का गर्म पानी जिसे आप आसानी से पी सकते हैं, तो इससे आपको आसानी से साइनस की समस्या से छुटकारा मिलने में आसानी होगी। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी ये वीडियो और बताया गया नुस्खा आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।